हेलो फ्रेंद्स ट्रिकर अमीत यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम इस यूड़े में आप सभी को बताने बाले हैं कि प्राइबेसी पासबर्ट लोग कैसे खोलते हैं अगर आपका प्राइबेसी लोग का पासबर्ट भूल के हैं और आप से नहीं खूल रहा है तो ये वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा और एक बहुत अच्छी बात कि बीना कोई डाटा डिलीट किये ही आप प्राइबेसी पासबर्ट को खोल सकते हैं अगर आपका लोग हो गया है आप पासबर्ट भूल गया है और आप अपना डाटा भी डिलीट नहीं करना चाहते हैं और आप अपना प्राइबेसी पासबर्ट का लोग खोलना चाहते हैं तो ये वीडियो को आप सुरू से अंतक पूरी ध्यान से देखना इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरा solutions पूरा practical करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको privacy password को forget करना है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like करना चैनल पर पहली बारा है आपने हमारा चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लेना चलो गाज इस वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले हम उस applications पर चले जाते हैं जो applications हमारा privacy से lock है तो हमारा ये वाइटी studio lock है हमें इसका password पता नहीं है अब यहाँ पे options आ गया है try again in 27 seconds तो अब हम थोड़ी सी 25 seconds wait करते हैं उसके बाद हम आगे का process को start करेंगे आगे का process काफी simple है guys अगर आप इस वीडियो को थोड़ा भी skip नहीं करते हैं और ध्यान से देखते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका भी lock हमारे इस वीडियो को देखने के बाद खुल जाएगा तो अब देखो lock खुलने के लिए यहाँ पे करना क्या है एक बार फिर से आपको यहाँ पे wrong password क्लिक करना है इसके बाद आपको यहाँ पे forget password के बटन पे आपको क्लिक करना है इतना करने के बाद आपके सामने यहाँ पे पूछेगा reset from security questions और एक पूछेगा reset through recovery email address अगर आपके पास security question का जवाब है मतलब अगर आपको teacher name पूछा जाए और आपको यह teacher name का answer पता है तब तो आप एक चुटकी में खोल सकते हो लेकिन अगर आपको इसका teacher name पता नहीं है तो आपको gmail id से खोलना परेगा अब आई दूबे हमें तो इसका teacher name पता ही नहीं है इसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा तो यहाँ पर आपको करना क्या है यहाँ पर जो email address दिया गया है यह email address के ऊपर आपको एक ओठीपी जाएगा लेकिन आपको यह email address पहले यहाँ पर डालना परेगा तो मैं अपना email address यहाँ से डालता हूँ आपके जो यह email address है उसके उपर एक OTP गया होगा वो OTP verification code को आपको यहाँ पर डालना परेगा तब आपका privacy lock खुल जागा चलो हम वेट करते हैं OTP का तब तक कि हमारा OTP आजा चलो हम अपना mailbox एक वर चेक करते हैं यहाँ पर देखें उपर में आ चुका है मेरा OTP तो यहाँ यह OTP code है यहाँ पर 43046 मैंने अपना OTP को यहाँ पर दर्ज कर लिया है आपको भी इसी तरह से दर्ज कर देना है इसके बाद आपको reset password के उपर क्लिक करना है आपका password इस तरह से reset हो जाएगा तो अब आपको यहाँ पी एक नया password set करना है नया password के लिए चलो हम कुछ भी ज कुछ भी आप लगा सकते हो चलो यहां से मैं पासवर्ण डालता हूं कि अब फिर से आपको confirm करना है इसके बाद देखो privacy password successfully reset हो जाएगा मतलब आपका privacy password hundred percent change हो गया है बदल गया है इसके लिए अब आपको करना क्या है इस application में आना है अब आपको जो नया password set किये थे वह password आपको डालना है आपका security question जो सिक पुछता था वो सब बाइपास हो गया security lock आपका खुल गया तो इस तरह से जो है वह आप अपने फोन के अंदर में privacy password lock को काफी असानी से खोल सकते हैं तो दोस्तों आप हमें बताना कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहली बार है चलो को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलो गया जो मिलते हैं अगले वीडियो में टेक केर बाइबाई जहिन बंदे मातरम